NTA uses net यानी निमीजनेट, all 10 unit study notes, all 10 unit ad-free videos, 2012 से लेके 2020 तक all shift question paper first and second with answer की, topic wise question paper हिंती English, most repeated question videos or notes, download it on Google Play Store. दोस्तो question paper में हमें फटाक से पता चलना चाहिए कि Q कितने पे आता है, M कितने पे आता है, J कितने पे आता है, U कितने पे आता है, अगर हम एक second के अंदर पता कर लेते कि कौन structure कितने पे आता तो हम बिल्लकुल असानी से question कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तो अब हम इसी के बारे ह जानते हैं कि आप किस तरह से इनको जल्दी से याद कर सकते हैं। हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के कोशन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, इस तरह से सभी यूनिट के कोशन आपको अलग अलग मिलेंगे। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। और E कितने पे आता है। इसी तरह से लाश्ट के अंदर X, Y, Z जो होता है, इनको भी हम बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं कि यह 24 पे आता है, Y 25 पे आता है, और Z 26 पे आता है। दोस्तों कहने का मतलब यह है कि सिरू के जो पांच अकसर और लाश्ट के तीन अकसर यह हमें याद रखना बहुत असान है, यह हम बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं। और अब हम आगे देखते हैं कि आगे कौन शेकसर है, अब देखे दोस्तों इसके अंदर हम बात करते हैं, आगे F और P के बारे में बात करते हैं, देखे दोस्तों, F और P के अंदर अगर हम कुछ समानता देखे तो इसके अंदर क्या निकल के आएगी, सबसे पहले हम इसमे क्या करेंगे दोस्तों ये देखे एफ और पी दोनों को उल्टा करने पर हमें 6 की आकरती मिलती है एफ और पी को देखे हम दोनों को उल्टा कर देंगे इस तरह से तो ये हमें कुछ-कुछ 6 के जैसा मिलेगा और दोस्तों 6 से हमारे कितने नंबर बनते हैं एक तो 6 बनता है, एक 16 बनता है ठीक है, और दोस्तों हमें पता है कि 26 पे तो हमारा Z आता है, तो ये 26 तो ऐसे कट हो जाएगा यहाँ पे, फिर बच्छा हमारे पास 6 और 16 तो इसका मतलब क्या हुआ, F जो है, वो कितने पे आजाएगा, छे पे और P है वो आजाएगा, सोहला पे आजाएगा इस तरह से आप इसे बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं, देखिए यहाँ से हमारे 6 नंबर से 2 अकसर हो रहे, P और F हो रहे हैं, तो चलिए, अब हम आगे देखते हैं, आगे कौनशा अकसर है अब देखिए, आगे है हमारे पास G और Q अब इसमें भी देखिए, दोस्तों हम समानता देखने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में common क्या है देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि G इस तरह से लिखते हैं और Q इस तरह से, G के अंदर यह देखिए दोस्तों यहाँ पर हम 7 के जैसा यह दिखाई दे रहा है हमें और इसी तरह से Q के अंदर यह देखिए, दोस्तों यह भी 7 के जैसा एक तो साथ बच गया और एक सत्रा बच गया तो साथ किस के लिए हो जाएगा जी के लिए और क्यू किस के लिए हो जाएगा सत्रा के लिए हो जाएगा तो इस तरह से इन दोनों को भी हम याद कर सकते हैं चलिए अब हम आगे देखते कि आगे कौन शाक्सर है अब देखिए दोस्तो बात आती है एच को हम किस तरह से याद रखेंगे देखिए दोस्तो एच को हम इस तरह से लिखते हैं हम सभी को पता है और एच को देखिए उपर और नीचे से इस तरह से हम मिला देंगे देखिए जो एच है उपर से और नीचे से हमने दोनों तरफ से मिला दिया, इसे तो क्या बन जाएगा? हमारा 8 बन जायगा. तो यानि कि फिर क्या हुआ? ह कितने पर आता है? 8 नंमर पर आता है. तो इस तरह से हम इसे बिल्कुल असानी से याद राख सकते हैं. अब हम आगे देखते हैं. आगे आता है दोस्तों, हमरे पास आई दोस्तों आपने देखा होगा कि आई को हम बड़े बड़े में ऐसे लिखते हैं और छोटे में हम कुछ-कुछ इस तरह से लिखते हैं तो ऐसा लिखने में ये देखिए दोस्तों ये जो है हमारा एल्फावेट कुछ-कुछ नो के जैसा हमें दिखाई दे रहा है त आगे आता है दोस्तों हमारे पास जे आता है जे को देखें किस तरह से याद रखेंगे जे में देखें दोस्तों ऊपर का जो है ये डंडा जो है इसे हम एक माल लेंगे और नीचे जे में जो ये मुड़ा हुआ है इसे हम बिल्कुल जीरो बना देंगे तो यहां से क्या बन कि आगे कौन आता है आगे आता है दोस्तों के दोस्तों हरियाना में हमारे हरियाना में बच्चे कहते हैं कि मजाक मजाक में कहते हैं कि ए वी सीडी का गार गयारवां अक्सर के होगा है के होगा है तो यानि कि वो उसे में बता रहा है कि क्या है के होता है गयारवां अक्सर के ह होता है तो यहां यह बिल्कुल नसानी से हम याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास एल अब देखिए ल को हम किस तरह से याद रखेंगे और इसमें देखिए ल को हम इस तरह से लिखते आप सभी को पता है तो है एले में हम क्या करेंगे उपर का जो पोर्षन है उसे थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे इस तरह से इसे बढ़ा देंगे तो यह किसा कि बन जाले कि दूंद ब cape शहुकत नहीं आए उर दो से हमारे क्रोंटिंग बन 12 बच जाएगा यानि कि L कितने पर आता है 12 नमबर पर आता है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा अक्सर आता है हमारे पास आगे हम लेके चलते दोस्तों दो अक्सर को लेके चलते हैं एक तो हमारे पास M है और एक हमारे पास W है अब देखिए दोस्तों इसमें भी हमें किसकी आकरती प्रातोरिय तीन के जैसा यह हमें लग रहा है और तीन से वही बात आती है दोस्तों कि तीन से क्या-क्या बनता है एक तो तीन बनता है तेन बनता है तेन पर हमें पता है कि सी आता है और बाद में क्या रहे गया तेरा रहे गया और तेईस रहे गया यानि कि M कितने पर आएगा वो 13 पर आएगा और W कितने पर आएगा 23 पर आएगा तो इस तरह से दोस्टो आप बिलकूल असानी से याद za dub 물thξy n और M हमें पता है दोस्तों हम न को दो तरह से याद रख सकते chakra एक तो M न के बाद आता है जैसे कि MN और M हमने अभी पता है कि वह 13 नंबर पी आता है तो n कितने पे आएगा चोधा नंबर पे आएगा और इसे हम एक को दूसरे तरीके से भी याद रख सकते हैं जैसे कि N है इस तरह है N को हम दो हिस्सों में काट लेंगे इस तरह से हमने काट लिया इन दो हिस्सों में काटने के बाद दोस्तों हमारे पास ये देखिए ये भी 7 के जैसा लग रहा है तो इन दोनों को जब हम add करेंगे तो 7 और 7 कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा तो यहां से हम इस तरह से भी इन को याद रख सकते हैं और आगे देखते हम आगे कौन शाद आता है आगे देखिए दोस्तों आगे आता है हमारे पास O O को जैसे कि हमने अभी बताया कि M, N, O, 3, 81 आते हैं तो इनको हम इस तरह से याद रख सकते हैं कि M आता है 13 पे, N आता 14 पे हो आता है 15 पे आता है ठीक है दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल होसानी से याद रख सकते हैं आगे देखते हैं, आगे देखिए दोस्तों आगे हमारे पास आता है R और S अब देखिए R को हम किस तरह से याद करेंगे R को वही बात आई दोस्तो आर को हम इस तरह से लिखते हैं और नीचे से जब हम इसे मिलाएंगे तो ये हमारा आठ के जैसा हो जाएगा ठीक है और आठ का हमने पीछे देखा था कि आठ आठ पे कौन सक्स राता है अगर आपको याद हो तो आठ पे क्या आता है एच आता है तो आठ से हमारे कौन कौन सक्स अंक बनेंगे एक तो आठ बन गया एक अठारा बन गया एक अठाइस बन गया तो आठाइस हमें पता है कि अठाइस कुछ होता ही नहीं है और आठ पे हमारा एच आता है और बच गया क्या दोस्तो हमारे पास 18 बच गया तो इसका मतलब क्या हुआ DR कितने पर आता है 18 नमबर प्र याफ पर ilkin нос हमारे पास आता है अगल देखिए को याद रखना बिल्कुल असान है जर्से के कि के हम कहते है 2020 मैच होते है हमारे यहां पे तो यहां से हम इसे बिल्कुल यहां तो यहां से हम बिलकुल असानी से याद रख सकती अब आगे देखते दोस्तो आगे आता हमारे पास U को किस तरह से याद रखना है अब इसके लिए थोड़ा से हमें माइंड लगाना पड़ेगा इसे भी दोस्तो हम चोटी AVCD में लिखने की कोशिस करेंगे देखें दोस्तों यू को कुछ-कुछ हम छोटी AVCD में इस तरह से भी लिखते हैं तो इसके अंदर क्या होता है दोस्तों ये जो पार्ट है हमारा दो के जैसा लग रहा है और ये जो है हमारा एक के जैसा लग रहा है तो यहां से हम किस तरह से याद कर सकते हैं कि ये कितने पे आएगा 21 नमबर पे ये आएगा तो इस तरह से कुछ logic लगा के हम बिल्कुल लसानी से याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है दोस्तों हमारे पास V अब देखिए जैसे कि हमने गाडियों के पीछे लिखा हुआ देखा है कि V2H2 यानि कि V2H2 यानि कि इसका मतलब क्या हो गया V2H2 यानि कि दो दो आ गया तो V का मतलब क्या हुआ है ये 22 पे आता है तो इस तरह से हम वी को बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तो हमारे A to Z सभी अलफाबेट हो जाएंगे बिलकुल असानी से और अगर आप एक वर फिर से रिवीजन करना चाहो तो यहां से कर सकते हैं